कहते हैं कि किर्केट एनी सिंताओं का खेल होता है अंतिम बॉल पर कुछ भी हो सकता है ऐसा ही उदेपुरवाटी की राजनीती में देखने को मिल रहा है भाजपा निता संदीब सेनी पिछले दिनों से हम बात करें कि भाजपा से टिकट की दाविदारी कर रहे थे आज इस परकार से उन्होंने एक रेली निकाले और उस रेली में उनके समरतकों दिवारा मुख्यमंत्री असोग घहलोत के जिन्दाबात के नारे लगाए गए और जिस परकार से उनका जो बासरन था उसमें भी हम कहीं न कहीं हम बात करें मुख्यमंत्री असोग घहलोत की और लगातार उनकी और बोला जा रहा था तो इससे जाहिर होता है कि संदीब सेनी क्या कॉंग्रेस से चुनाव लड़ेंगे एनी सिंताओं की राजनिती हो गई कुछ भी नहीं कह सकते यह तो भविसे के गरम में आखिर टिगट किन को मिलेगी लेकिन जिस परकार से आज संदीब सेनी ने जो रेली की है उससे अटकले लगाई जा रही है कि इस बार संदीब सेनी कोंग्रेस से चुनाव लड़ सकते हैं हम इसकी पुस्टी नहीं करते प आज आपने बाड़ा नना से यात्रा आप लेकि आए और यह यात्रा क्यों निकालेगी सबसे पहले तो यह किसम जन्ता पूछ चाहिए देखो यह यह यात्रा उद्धेपुरवाटी के सभवाइमान के लिए निकली गी है ताकि उद्धेपुरवाटी के 36 कौम का सभवाइ काली डायरी का क्याराज जिशे तो को यह काली डायरी है ना यह काली डायरी राजेंदर सिंग गुड़ा के उद्धेपुर वाटी के हर ग्राम पंचैट और हर डानी के दूआ में किये गए अतिकर्मान अवेद अत्याय बज्री माफिया खनन माफिया उसके पन्ने हैं वो तो लाल डायरी खोलता हूं मैं काली ड करना है राजेंदर गुड़ा के काली डायरी का और ऐसी डायरी आं और राधेपुर वाटे व्यदान सभाद सबास्थि के हरगाओं हर डाडेंवें में बढ़े वी हैं तो क्या ये लाल डायरी का जबाब है ये उदे पुरवाटे की चप्टिस कौम ने जवाब दिया है संद्र जी कुछ दिन पहले आप बाज़पा की बाते कर रहे थे आज मुक्य मंत्री असोग गैलो जिन्दाबात के नारे लगे है क्या आप का अंग्रेस पार्टी जोइन करें देखो ऐसा है मैं बाज़पा की बात कर रहा था आज मैं कोई ने कोई असोग गैलोट साथ की बात नहीं की असोग गैलोट साथ इंदुस्तान में सबसे लोग प्रिये मुक्य मंत्री है मेरे आदर्णिये हैं मैं उनको पहले भी नेता मानता था और आज भी नेता मानता हूँ तो आगे की जो रणनेंटि है किस पार्टी की तरफ आप उसान कर रहें यह आप जन्ता को बताए कोई सूस्पेंस आपने रखा वा बीबी देखो सूस्पेंस जलूरी है सूस्पेंस होना जलूरी है य्रोधियों यह सेस्पेस बना रहना चीए और रही बात असोग एलोट साब की चाहे बात के जंता पार्टी की मैं पुन्हें आपको कहता हूं कि असोग वर्तमान विदायक वो यात्रा निकाल रहे हैं विदायक तो वर्तमान है नहीं वो पुरू हो सुखा मैंने बांडा नला में सीव मंदर प्राण परतिष्टा में कहा था राजेंदर गुड़ा तेरे उल्ती गिंती शुरू हो गई है उससे लेके राज तक का दिन देख लो उसकी उल्टी गिंती शुरू ही नहीं भी पुरी उल्टी गिंती शुरू हो गई वो एक दिने विदान सबाह में कह रहा था कि फोर्चुनर में कॉंग्रेस आ जाएगी मैंने कहा था तो साइकल पाजाएगा उसका नेतिज़ा देख ल आज उद्यपुर्वाटी की जनता ने उट गड़े पर बिठा दिया उसको अभी चुनाओ की बात करें तो कहता अंग्रे से चुनाओ लड़ा जाएगा पाजपास से चुनाओ लड़ा जाएगा देखो उद्यपुर्वाटी की 36 कौम यहां का मेरा युवास साथी जो पॉद्यपुर्वाटी की जनता एकजार परसेंट परिवर्त अंचाती है यह लोग चीज आपने भी अपने आँकों से डेखी है उद्यपुर्वाटी का युवाफ परिवर्त अंचाता है जो इसने एकजार बीगा जमीन पे अवेद फार्माउस बनाया है इसने गुड़ देर में फारमाउस बनाया है, गुड़ा के अंदर स्वामियों की जमीन को खुद की पत्नी के नाम करवा के जिसमें कॉम्प्लेक्स बनाया है, उन गिरावडी में इसने फारमाउस बनाया है, सापुली में इसने फारमाउस बनाया है, कितने एक अवेद कबजे में आपको बत करता हूं इस मीडिया के माध्यम से उद्ध पुरवाटी की नहीं है राजस्तान की 36 कौम को यह संदीप से नहीं आपकी न्याय के लिए अंतिम समय हो ओड़ाय की जनवरी में मैंने कारेग्रेम किया था उसके बाद में मेरा यह पांचवा कारे उसके अंदर अपने अवेद गुर्गे बढ़ा रखे हैं। पुलिस जो लोगों को डिराती है और सबसे बड़ी बात बता हूँ आपको जो S.E.H.T. समाज उदे पुरुवाटे में बसा हुआ है उसके उपर 200 ऐफायर दर्जुई और कत्कालिन पुलिस उपर दिख सके नवलगर दोबारा सो मुग्दमों के उपर ऐफायर लगा दी S.E.H.T. के उपर दर्जुई उनमें से सो के उपर एफायर लगाने का काम किया इसने S.E.H.T. के साथ जो अत्याचार किये बेहन माया थी जिसने इसको जीवनदान दिया उसके लिए इसने विदानसवा में बोला गुझर समाज की राजनती कत्या हुई गुझर समाज के लड़के को मनकसास में मारा गया स्वामी समाज के साथ अत्याचार हो रहे है मारियों की जमीन आवेद कब्जे के जारे है जार समाज के साथ बल्लब अवेद कबजे के साथ जार समाज को इस्तापटाईट किया जाता है कि तुम्हारी बेहन बेटियों को यहां उद्धे पुरवाटे में नोगरी नहीं करने दूँगा मैं उनको भी आस्वस करता हूँ कि आप निश्चिंत रहें यह आपका भाई यह आपका बेटा उनके ट्रांसपर्ट नहीं होने देगा यह मेरा सो परसेंट वादा है उद्धे पुरवाटे की जनता से 36 कौम से मैं हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि आप मेरा साथ दो आपके हैक और अधिकार उमराओ आपके सुहाबी मान की लड़ाई यह आपका बेटा आपका भाई संदीप तैनी का उमर लड़ता रहेगा संगर्स करता रहेगा और जब जब भी मुझे जरुत पड़े आपको जूड़ पड़े रात को बारा बज़े भी मेरे दर्वाजे खुर ले आपके लिए मैं हर समय तैयार मिलूँगा मुझे जूड़ पड़े आप जैसे आज लोगो आज आप लोगोंने मेरा सही हो किया मैं उपेट सा करता हूँ कि अगली बार इससे भी ज़्यादा संख्या में आप पदा रहेंगे सभी पदा रहेंगे मेरे युवासातियों को बहुत बहुत धन्यवाद